तो हमने अपने पिछले लेक्चर पर डिफरेंशिएशन फार्मूला और चेन रूल के बारे में सीखा था कॉम्प्लेक्स फंक्शंस के। अब हम बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आ रहे हैं। ये टॉपिक इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये रियल एनालिसिस से हटकर है। आ, सही मायने में किया जाए कि अभी तक हमने डिफरेंशिएशन में जो देखा था उसको देखकर आपको ये लग रहा था कि शायद हम केवल रियल एनालिसिस में ही हैं। ऐसा नहीं है। सी आर इक्वेशंस ये कुछ पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस के पेयर होते हैं और ये पेयर ये बताते हैं कि कोई कॉम्प्लेक्स फंक्शन किसी पॉइंट पर या किसी सेट पर, जहां भी हम बात करें पॉइंट्स पर, डिफरेंशिएबल, कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएबल कब होगा, नेसेसरी कंडीशन क्या है। यदि कोई कॉम्प्लेक्स फंक्शन किसी पॉइंट पर डिफरेंशिएशन डिफरेंशिएबल है तो उसको इस इन इक्वेशंस को सेटिस्फाई करना होगा जो मैं अभी लिखने जा रहा हूं। और ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी कि सी आर इक्वेशंस, ये कह सकता हूं मैं बिल्कुल दावे के साथ में कि ये आ, हमारे कम से कम वन डायमेंशन में जो हमारी कॉम्प्लेक्स एनालिसिस है उसके मूल में है, उसकी बैकबोन है। इसके बिना मेरे ख्याल से कई चीज़ें संभव भी नहीं हो पाएंगी और यही वो मैजिक भी है इस इक्वेशंस में छिपा हुआ। और ये इक्वेशंस ये भी बताती हैं कि कॉम्प्लेक्स एनालिसिस और डिफरेंशियल इक्वेशंस में और in fact partial differential equations में आ, कितना अच्छा संबंध है, क्योंकि ये pair of partial differential equations में बड़ी इंटरेस्टिंग बात है ये। तो है क्या ये ये सी आर इक्वेशंस हैं क्या? कॉशी रीमान इनको कहते हैं Cauchy Riemann equations, Cauchy Cauchy Riemann equations, इनका फुल फॉर्म ये है, Cauchy Riemann Cauchy Riemann equations, Cauchy Riemann equations इनका फुल फॉर्म है। उसी का शॉर्ट फॉर्म में लिखा है सी आर इक्वेशंस लिखा हुआ है। हम पहले अपने फंक्शंस को देखें। हमारा फंक्शंस मैंने आपको बताया था अपने पिछले लेक्चर्स में कि हम किसी कॉम्प्लेक्स फंक्शंस को इस रूप में भी लिख सकते हैं। इसके दो पार्ट, एफ जेड है, यदि कोई फंक्शन से कॉम्प्लेक्स वैल्यूड फंक्शन है तो इसको हम इस रूप में भी लिख सकते हैं।
जहां पर हमने पहले बताया है आपको कि इस यूजेड को कहते हैं रियल पार्ट ऑफ, और कई लोग इस एफ जेड को ओमेगा भी लिखते हैं, omega equal to F Z जब मैपिंग की बात कर रहे हो तो U Z equal to real part of F Z and V Z equal to imaginary part of F Z, जहां पर ये यू जेड जो है ये रियल वैल्यूड फंक्शन है, real valued function of two real variable x and y। ये x और y कहां से आए? यदि आप ध्यान से देखें तो मेरा complex number x plus I y में लिखा जाता है, जहां x और y z के रियल और इमेजिनरी पार्ट हैं, दोनों रियल नंबर हैं। ये और इसको कई लोग, आपको मैंने बताया था अपने लेक्चर्स में, इसको एक्स वाई के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो यदि टेक्निकली देखा जाए U Z and sorry U Z and V Z, ये रियल वैल्यूड फंक्शंस हैं ऑफ टू रियल वेरिएबल्स। इसका मतलब u यदि हम देखना चाहें तो u ऐसा भी है। R2 आपको बताया था मैंने अपने पिछले लेक्चर्स में, R2 और C प्लेन, ये R2 और C प्लेन टोपोलॉजिकली देखा जाए तो ये सेम चीजें हैं। दोनों को आप कैसे बनाते हैं, R2 को भी आप ऐसे लिखते हैं, याद करिए, इसको आप कहते थे एक्स एक्सिस और इसको कहते थे वाई एक्सिस। मैंने रीनेमिंग कर दी थी, मैंने इस एक्स एक्सिस को C2 के केस में, C के केस में क्या कहा था इस एक्सिस को, रियल एक्सिस, नाम भर बदल दिया था मैंने, और इसको कहा था इमेजिनरी एक्सिस। तो नाम भर बदला है वैसे देखा जाए तो। सो R2 से ये फंक्शन R2 से किस पर जाते हैं, ये फंक्शन R2 से R पर जाते हैं। और ऐसे ही V भी क्या फंक्शन है, आप देख सकते हैं, उसको विजुलाइज कर सकते हैं R2 से R में। तो मेरा फंक्शन जो है इन फॉर्म में, इसको रियल और इमेजिनरी पार्ट है, यूजेड और वीजेड भी लिखते हैं। कई लोग इस यूजेड को कई लोग ऐसे भी लिखते हैं, यूजेड का मतलब कई लोग ऐसे लिखते हैं, you function है एक्स और वाई का, वीजेड, वीजेड फंक्शन है एक्स और वाई का, जेड का फंक्शन कहिए चाहे एक्स और वाई का फंक्शन कहिए। तो अब हम आते हैं कि आखिर में ये सी आर इक्वेशंस कैसे आएंगी और किस तरह से हो रही हैं, इस पर हम चर्चा करते हैं थोड़ी देर के लिए। कैसे आए होंगे, मैं आपको इसको, इसका उद्भव दिखाता हूं, किस तरह से होता है, किस तरह से इनका जन्म हुआ है।
मेरा फंक्शन मान लीजिए कॉम्प्लेक्स डिफरेंशियल, सपोज हम ये मान के चलते हैं, हम ये मान लें कि suppose f is C differentiable, C means complex differentiable, C differentiable और डिफरेंशिएबल कहिए एट z। ये फंक्शन मान लीजिए z पर c डिफरेंशिएबल है, x प्लस आई वाई। यदि ये फंक्शन c पर, ये फंक्शन z पर c डिफरेंशिएबल है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ? It means limit h goes to 0 f z plus h minus f z upon h exist. इसका मतलब यही है, हमने सीखा भी पिछले लेक्चर में भी हमने सीखा, इसके पहले भी हम सीख चुके हैं कि c डिफरेंशिएबल होना किसी पॉइंट पर, इसका मतलब इस लिमिट का एग्जिस्ट करना है जहां पर h कॉम्प्लेक्स नंबर है, जहां पर ये h किसका मेंबर है, जहां पर ये h मेंबर है किसका, c का, कॉम्प्लेक्स नंबर का मेंबर है। अब हम एक काम करते हैं, मैंने आपको बताया था ये h कैसे मूव कर सकता है, ये h किसको जा रहा है, जीरो को जा रहा है। ये h जीरो किस तरीके से जा सकता है, जरा ध्यान से देखिए, h जीरो को कई तरीके से जा सकता है। H हो सकता है जीरो को किस ओर से जा रहा हो, रियल एक्सिस की ओर से जा रहा हो। H हो सकता है जीरो को कॉम्प्लेक्स एक्सिस की ओर से जा रहा हो। पर मैंने आपको बताया था किसी भी वे में h जीरो को अप्रोच करे, इस लिमिट की वैल्यू यदि ये फंक्शन z पॉइंट पर डिफरेंशिएबल है तो इस लिमिट की वैल्यू हर केस में सेम नंबर आना चाहिए या सेम ऑब्जेक्ट होना चाहिए हर केस में, चाहे आपकी h की अप्रोच कैसी भी हो। तो अब हम एक काम करना चाहते हैं, हम इस h की अप्रोच पर कंसंट्रेट करना चाहते हैं और देखें कि क्या होता है। और इस लिमिट का नाम मैं रख दूं, इस लिमिट का नाम हम थोड़ी देर के रख देते हैं f, हम इस लिमिट को ये बोलेंगे f डैश जेड। तो put h equal to h one plus i k one. तो पहले हम ये लिमिट निकालते हैं, first compute limit when h is purely real, that is, कहने का मतलब क्या है, that is k1 is 0. As h goes to 0, k1 तो 0 है, तो k1 तो है ही नहीं, तो h यदि 0 को जाएगा, h0 0 implies h1 also goes to 0.
तो करके देखें क्या आता है, देखें। तो इस लिमिट को हम देखें करके, तो इस लिमिट को हम चेंज कर रहा हूं मैं, लिमिट ये h गोज टू जीरो है, तो आपको पता है h को मैंने अब क्या ले लिया है, h1 लिया है, और h1 भी किसको जा रहा है, जीरो को। तो इस लिमिट का मतलब क्या, वो लिमिट किसके बराबर होगी, लिमिट क्या थी, एफ डैश जेड, ये किसके बराबर होगी बोलो, हाँ, limit h1 goes to zero, very good, f of, यहां जरा ध्यान दो अपना, z प्लस, ये h क्या है, h1 प्लस आई के वन है, के वन जीरो हो गया तो के वन, ठीक है। सो अब हम, हमने अभी कॉची रीमान इक्वेशंस देखी, अब हम कुछ एग्जाम्पल की बातें करें कि जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बहुत सिंपल से एग्जाम्पल से स्टार्ट करता हूं, f z equal to z square. इस फंक्शन को आप चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं यदि आपको, तो x square minus y square plus two i x y. तो यहां पर आप नोट करेंगे यू जेड, यू जेड या अच्छा रहेगा ऐसा लिखिए हम, यू एक्स वाई क्या है, x square minus y square, और वी एक्स वाई क्या है, टू एक्स वाई। ये रियल और इमेजिनरी पार्ट है। ये फंक्शन, इस फंक्शन का डेरिवेटिव हर पॉइंट पर मौजूद है और हम ये नोट करेंगे ये फंक्शन हर पॉइंट पर डिफरेंशिएबल है। क्यों, हम दिखा सकते हैं, हम ये दिखाएंगे कि f dash z equal to क्या होता है, टू जेड इज टू जेड। कहां से आया है फार्मूला, ये याद करो, ये फार्मूला हमारा कहां से आया है, ये दो फंक्शन का प्रोडक्ट है। कौन कौन से फंक्शन का हमें पता है, ये दो फंक्शन का प्रोडक्ट है। आप दो फंक्शन लीजिए, g z equal to z और s z equal to z लीजिए, तो एफ जेड कुछ नहीं है बल्कि क्या है, g product S z, that is g z into H Z. और हमें ये पता है एफ जेड एफ, हमें ये पता है जी जेड यदि जेड हो तो उसका डेरिवेटिव वन होता है। तो प्रोडक्ट फार्मूला लगा दें यदि हम इसमें सीधे से, तो हमारा क्या आएगा derivative, g dash z into S z, g z h dash z. G dash z one होता है, एच जेड जेड होता है, जी जेड जेड होता है, एच जेड फिर वन होता है, ये आ गया टू जेड, वही फार्मूला। और वैसे यदि आप चाहें तो ऐसे भी निकाल सकते हैं, limit h goes to zero f z plus h minus f z upon h, limit h goes to zero z plus h का स्क्वायर माइनस जेड का square upon h, limit h goes to zero, yes, z square plus two z h plus h square minus z square upon h, limit H goes to zero, h two z plus h h that is limit h goes, limit h goes to zero, h से h कैंसिल हो गया और क्या बचा, केवल टू जेड। सिंपल, तो हमें पता है पहले से। सो, ये फंक्शन हर पॉइंट पर, कौन सा फंक्शन, ये फंक्शन हर पॉइंट पर डिफरेंशिएबल है और मैं आपको यहाँ डिमॉन्स्ट्रेट कर रहा हूँ कि हर पॉइंट पर कॉसी रीमान इक्वेशन भी सेटिस्फाई हो रही है। देखिए ऐसा है क्या, ये फंक्शन हर पॉइंट पर डिफरेंशिएबल है, तो नेसेसरी कंडीशन ये है कि किसी फंक्शन की डिफरेंशिएबिलिटी के लिए नेसेसरी कंडीशन ये है कि कॉसी रीमान इक्वेशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, और फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो कॉसी रीमान इक्वेशन सेटिस्फाई होंगी। कैसे देखिए, ux क्या है टू एक्स, uy क्या है माइनस टू वाई, we x क्या है टू वाई और वी वाई क्या है टू एक्स। तो देखिए यहां पर u x equal to v y और u y equal to minus v x for all x and y, that is z. Her point पर कॉसी रीमान इक्वेशन सेटिस्फाई हो गई। अब हम आए अपने बहुत अच्छे से फंक्शन पर। मेरा फंक्शन ये है f z equal to mod z. हम इस फंक्शन पे बात करना चाहते हैं। ये फंक्शन क्या जीरो पर डिफरेंशिएबल है? क्या ये फंक्शन जीरो पर डिफरेंशिएबल है? तो हम f z equal to mod z means y square, that is, यदि हम इससे तुलना करें इसके इमेजिनरी और रियल पार्ट से, तो हमें ये पता चला u x y equal to under root x square plus y square और v x y equal to zero. ये इसके रियल और इमेजिनरी पार्ट है। सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूं कि इसके पार्शियल डेरिवेटिव क्या होगा। तो यू एक्स वाई फंक्शन क्या है, तो हम आपको अब ले चल रहे हैं किस ओर, x square plus y square है, इसका पार्शियल डेरिवेटिव जीरो पे निकाल रहा हूं मैं एक्स के रिस्पेक्ट में, u x at zero zero. हाँ, क्या आएगा जी, u x at zero zero, u zero plus h zero minus u zero zero upon h. क्या हुआ? हाँ, ये मैं रियल कैलकुलस कर रहा हूं, घबराइए मत, ये हम आप पहले पढ़ चुके हैं मल्टीवेरिएबल कैलकुलस। तो ये हुआ u h zero minus u zero zero upon h. हाँ, क्या आया जी, यू एच जीरो क्या होगा, h square plus zero, h square plus zero means क्या आया, h square minus zero upon h. ये क्या आया जी? Mod h upon h. Mod h upon h तो डिपेंड करता है, यदि h जीरो को जा रहा है, यदि h जीरो को जा रहा है तो h यदि लेफ्ट से जीरो को जाए चाहे राइट से जीरो को जाए, तो h यदि लेफ्ट से जीरो को जा रहा है तो h माइनस के का फॉर्म का होगा, तो माइनस के अपॉन के, तो ये के अपॉन माइनस के होगा, के से के कैंसिल होगा और माइनस वन आएगा, और दूसरे केस में यदि राइट से जा रहा है तो प्लस वन आएगा। इसका मतलब जीरो जीरो पर तो इसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट ही नहीं करा, पार्शियल डेरिवेटिव। इसका मतलब कॉसी रीमान इक्वेशंस तो सेटिस्फाई नहीं हुई। So actually u x zero zero does not exist. और जब पार्शियल डेरिवेटिव का u का पार्शियल डेरिवेटिव जीरो जीरो पर एग्जिस्ट ही नहीं किया तो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस को सेटिस्फाई करने वाली बात ही खत्म हो गई। इसका मतलब फंक्शन को partial differential equation C R equation satisfy नहीं हो रही है और ये फंक्शन एक्चुअली जीरो पर डिफरेंशिएबल नहीं है, ये फंक्शन जीरो पर डिफरेंशिएबल नहीं है। सो, हमने कॉसी रीमान इक्वेशन को नेसेसरी कंडीशन कहा है। यदि फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो कॉची रीमान इक्वेशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। अब दूसरा क्वेश्चन ये है कि कॉची रीमान इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए तो क्या फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा? यदि कॉची रीमान इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए तो क्या फंक्शन नेसेसरी कंडीशन क्या है कि फंक्शन यदि डिफरेंशिएबल है तो कॉची रीमान इक्वेशन सेटिस्फाई होंगी। कॉची रीमान से ये नेसेसरी कंडीशन है। कॉची रीमान इक्वेशन यदि सेटिस्फाई नहीं होती है तो फंक्शन, तो क्वेश्चन क्या है, if C R equations are not satisfied then function is not C differentiable. So इसीलिए कहते हैं ये नेसेसरी कंडीशन है। बट याद रखिए सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई होने के बाद में भी हो सकता है कि फंक्शन क्या ना हो, फंक्शन डिफरेंशिएबल ना हो। मैंने ये कहा है आपसे, यदि सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है तो फंक्शन कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएबल उस पॉइंट पर होगा ही नहीं। इसका मतलब ये नहीं कि सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए तो फंक्शन डिफरेंशिएबल हो जाएगा। So it is exercise for you.
Find examples of functions for whom CR equation at a point is satisfied but function is not differentiable. हम अपने अगले लेक्चर में ये बताएंगे, हम अपने अगले लेक्चर में ये बताएंगे कि आप, आपका टास्क है ये, आप, मैंने आपसे क्या बताया है, यदि कोई फंक्शन कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएबल होगा कॉची रीमान इक्वेशन सेटिस्फाई करेंगी। कॉची रीमान इक्वेशन किसी पॉइंट पर सेटिस्फाई नहीं होती है तो फंक्शन के डिफरेंशिएबल होने के चांसेस खत्म हो गए। मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, ऐसे फंक्शंस के एग्जाम्पल दीजिए, ऐसे एग्जाम्पल दीजिए फंक्शंस के जिसका किसी पॉइंट पर सीआर इक्वेशन सेटिस्फाई हो रही है पर फंक्शन कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएबल नहीं है। और हम अगले बार अपने लेक्चर को इसी से स्टार्ट करेंगे।